Hello everyone, welcome back to my channel NiviKiRasoi। So friends, आज हम बनाने जा रहे हैं आलू ग्रिल्ड सैंडविचेस, जो कि बनाने में है आसान और खाने में है बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट। तो ज़्यादा देर ना करते हुए आइए रेसिपी को शुरू करते हैं। सो aloo Grilled sandwiches बनाने के लिए सबसे पहले हम आलू की स्टफिंग बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो उसके लिए एक पैन को मैंने गैस पर चढ़ा दिया है, जिसमें मैंने दो से तीन चम्मच तेल डाल दिया है। जैसे ही तेल गर्म होने लगता है, हम इसमें डाल देंगे हींग का पाउडर, राई और जीरा। तो यहाँ पर वन फोर्थ टी स्पून हींग का पाउडर मैंने डाला है, आधा आधा चम्मच के करीब जीरा और राई मैंने इसमें डाल दिए हैं। दस सेकेंड के लिए इन्हें भूनने के बाद हम इसमें डाल रहे हैं जिंजर गार्लिक पेस्ट। तो यहाँ पर एक चम्मच रेडीमेड वाला जिंजर गार्लिक पेस्ट मैंने इसमें डाल दिया है। आप चाहें तो अदरक और लहसुन को क्रश करके भी ऐड कर सकते हैं। इसके साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ प्याज और हरी मिर्च। तो यहाँ पर दो मीडियम साइज़ की प्याज और दो मीडियम साइज़ की हरी मिर्च को मैंने एकदम फाइनली चॉप्ड कर लिया है और पैन में डाल दिया है। तो प्याज को हल्का ब्राउन होने तक हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ध्यान रखिए गैस की फ्लेम को मीडियम पर रखिए और बीच-बीच में अच्छे से स्टीयर करते रहिए। प्याज को हमने अच्छे से फ्राई कर लिया है। तो मसालों में धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। मसालों को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। सभी मसालों को हम बहुत अच्छे से मिला लेंगे और मिलाने के बाद अब हम इसमें डाल रहे हैं उबले हुए आलू। तो यहाँ पर करीब पाँच से छः आलूओं को मैंने बॉईल कर लिया था और फिर उसके बाद जैसे ही आलू ठंडे हो गए मैंने इन्हें अच्छे से मैश कर लिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आलू डालने के बाद हम इन्हें मसालों के साथ बहुत अच्छे से मिला देंगे और मिलाने के बाद हमारी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सी स्टफिंग बनकर तैयार हो चुकी है। तो अभी के लिए आप इसे साइड में रख दीजिए। आप चाहें तो आलू की स्टफिंग में बारीक कटा हुआ हरा धनिया, अमचूर पाउडर या फिर गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं अगर आपको इनका टेस्ट पसंद है तो। यहाँ पर एक तरफ मैंने ले ली है green chutney, टमाटो केचप और आलू की स्टफिंग। ये green chutney जो है ये कैरी की चटनी है, क्योंकि कैरी की चटनी अभी सीज़न में है और कैरी की चटनी के साथ ये सैंडविचेस और भी ज़्यादा टेस्टी लगती हैं दोस्तों। एक बार आप ज़रूर ट्राई करके देखिए। तो यहाँ पर एक ब्रेड के स्लाइस पर मैंने लगा दी है कैरी की चटनी, एक पर टमाटो केचप लगा दिया है और अब मैं इस पर लगा दूँगी आलू की स्टफिंग। और इस तरह से हमें सैंडविचेस तैयार करनी है। अगर आपको कैरी की चटनी का टेस्ट पसंद नहीं है तो आप हरे धनिया और पुदीना की चटनी बनाकर भी सैंडविचेस में लगा सकते हैं। और green chutney की रेसिपी अगर आप देखना चाहते हैं तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप वहां से चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने दूसरे ब्रेड के स्लाइस से इसे कवर कर दिया है और इसके ऊपर हम लगा देंगे घी। तो यहाँ पर घी या बटर किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं आप सैंडविचेस में। Grilled sandwich toaster में आज हम सैंडविचेस को टोस्ट करेंगे, जिसे हाल ही में मैंने अमेज़ोन से परचेज़ किया है। अगर आप इसे परचेज़ करना चाहते हैं तो परचेसिंग लिंक मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी है, वहाँ से चेक कर सकते हैं। इसके पहले मैंने आपके साथ इसकी unboxing का वीडियो शेयर किया था, जिसमें मैंने आपको डिटेल में बताया था कैसे इसे यूज़ करना है। तो वो वीडियो आप देखना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर जिस साइड से हमने पहले घी लगा दिया था उसके अपोजिट साइड से ब्रेड को मैंने रख दिया है और फिर ऊपर से भी मैंने लगा दिया है घी।
और जैसे ही हम सैंडविचेस को रखेंगे, इसे बंद कर देंगे तो यहाँ पर जो ग्रीन लाइट है वो बंद हो जाएगी। और जैसे ही ग्रीन लाइट फिर से जलेगी, इसका मतलब हमारी जो सैंडविचेस हैं वो टोस्ट हो गई हैं। क्योंकि मैं इन्हें और भी ज़्यादा क्रिस्पी करना चाहती हूँ, इसलिए मैं इन्हें एक बार और टोस्ट कर लूँगी। सैंडविचेस को मैंने घुमा कर रख दिया है, जिससे कि इसके ऊपर चेक्स वाली डिज़ाइन आ जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, फिर से हम इसे बंद कर देंगे। और आप देख रहे हैं, अभी जो है ग्रीन लाइट जल रही है। जैसे ही ग्रीन लाइट एक बार बंद हो जाएगी और फिर से जलेगी, उसके बाद हम सैंडविचेस को निकालेंगे। तो यहाँ पर ग्रीन लाइट बंद हो गई है। अब ग्रीन लाइट एक बार फिर से जलेगी कुछ सेकंड्स के बाद तो यहाँ पर हमारी जो सैंडविचेस हैं वो फिर से टोस्ट हो गई हैं तो अब आप इन्हें निकाल सकते हैं। इसकी unboxing का जो वीडियो मैंने आपके साथ शेयर किया था, उसमें मैंने आपको डिटेल में बताया है कि कैसे इसे यूज़ करना है, किन बातों का ध्यान आपको रखना है तो वो वीडियो आप ज़रूर देख लीजिए एक बार, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। तो यहाँ पर सैंडविचेस को दो पीसेस में मैंने कट कर लिया है और टमाटो केचप के साथ हम आलू ग्रिल्ड सैंडविचेस अब सर्व कर सकते हैं दोस्तों। यकीन मानिए बहुत ही बढ़िया हमारी सैंडविचेस बनकर तैयार हुई हैं। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए। साथ ही मेरे अमेजिंग रेसिपीज़ के वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। हम जल्दी ही हाजिर होते हैं एक नई रेसिपी के साथ, एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। Thank you so much.